आज की वीडियो हम ssc maths की फ्री ebook सॉल्व कर रहे हैं 2.0 वाली, जो aditya ranjan sir ने अभी पब्लिश करी है, जिसमें डेढ़ सौ प्लस टी सी एस के सेट सेट हैं और 4125 टोटल क्वेश्चन है। ठीक है, तो अभी अपन स्टार्ट करेंगे profit and loss. ठीक है, कौन कौन से एग्जाम के क्वेश्चन है तो एक बार देख लो आप। सी जी एल टीयर 1 के हैं, टीयर 2 के 2021 के, सी एच एस एल 2021 के, फेज़ 10 2022 के, एम टी एस 2021 के, फेज़ 9 के, C G L tier 1 2020, tier 2 2020, C H S L 2020, M T S 2020 और सी पी ओ 2020। ये टोटल से 11 एग्जाम के क्वेश्चन हैं, जिसमें से ये 2 3 4 5 और ये 6, ये 6 एग्जाम के क्वेश्चन मैं पहले पार्ट में करा चुका हूँ, तो आप वो वीडियो जाकर देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में। बाकी ये बचे 5 एग्जाम के क्वेश्चन इस वीडियो में अपन करेंगे कंप्लीट। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है अपने सामने। पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, a man purchase a cell phone for this price and sold at a gain of 12.5% calculated on the selling price. ये लाइन इंपॉर्टेंट है। ठीक है, selling price of the cell phone was, देखो 12.5% का मतलब क्या होता है, 1/8। ठीक है, अब अपन को क्या बोला गया, ये क्या है, सेलिंग प्राइस है, तो कॉस्ट प्राइस कितना रहा होगा। अब बोलो सर 1 रुपये का अगर प्रॉफिट हुआ है तो 7 रुपये में ख़रीदा होगा, जब भी तो 8 सेलिंग प्राइस है। ठीक है, ये सेलिंग प्राइस है। अब बोलो सर ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, तो अपन को 7 को वैल्यू गिवन है, 7 की वैल्यू क्या गिवन है, 7 की वैल्यू है 24500, 7 से काटो, 7 तीन इक्कीस, बचेगा 3, 7 पंजे पैंतीस और 2 जीरो। ठीक है, एक की वैल्यू आ गई अपने पास कितनी, 350। अपन से क्या पूछा, सेलिंग प्राइस, मतलब 8 की वैल्यू पूछी अपन से, तो इसमें जोड़ दो, 350 जोड़ो कितना आ जाएगा, 2400 और 3 27 और 1 2800, 2800 नहीं 28,000। बी ऑप्शन अपना करेक्ट आंसर हो गया। ठीक है, आगे देखो question number 2, if the cost price of 70 article is equal to the selling price of 40 article, what will be the profit percentage. ये तो आसान क्वेश्चन है। Cost price of 70 article is equal to क्या दिया, सेलिंग प्राइस ऑफ 40 आर्टिकल। यहाँ से सीपी और एसपी का ratio हो जाएगा, CP upon SP equals to क्या आ गया, 4/7, मतलब सात चार रुपये की चीज़ 7 रुपये में बेची गई, कितने का फ़ायदा हुआ, तो आप बोलो 3 रुपये का फ़ायदा। कॉस्ट प्राइस पे गिना जाता है प्रॉफिट 3/4, जो कि क्या होता है 75%। ठीक है, आगे देखो question number 3, Kamal purchase 80 article for this rupees and sell them as a loss equal to the selling price of the Six article, what will be the selling price of one article. देखो भैया, कॉस्ट प्राइस में मान लिया अपन ने ख़रीदा और उसको सेलिंग प्राइस में बेच दिया, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अब लॉस कैसे कैलकुलेट करते हैं? आप बोलोगे अगर सर प्रॉफिट होता तो cost price minus selling price, selling price minus cost price करते अगर प्रॉफिट होता तो। लॉस है मतलब कॉस्ट प्राइस ज़्यादा है, सेलिंग प्राइस कम है, तो ये हो जाएगा इक्वल्स टू क्या दिया है अपन को, इसको लॉस हुआ है टोटल कितने आर्टिकल पे, अस्सी आर्टिकल पे सिक्स आर्टिकल की सेलिंग प्राइस के बराबर, ठीक है। ये क्वेश्चन में बोल रखा है कि उसको लॉस कितने के बराबर हुआ है, सिक्स आर्टिकल के सेलिंग प्राइस के बराबर, ठीक है। तो ये अपन ने लॉस कैलकुलेट किया है। बस यहाँ से अब इसको सॉल्व कर लो। देखो ये कट जाएगा दो से तीन बार में और ये चालीस बार में, ठीक है। चालीस माइनस का एस पी है, इस साइड आएगा, इसमें जुड़ जाएगा प्लस का तिरतालीस एस पी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा चालीस सी पी, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। या फिर एक मिनट रुको, मत काटो अभी इसको, क्यों मत काटो, क्योंकि देखो अस्सी सी पी की वैल्यू अपन को पता है, अस्सी आर्टिकल का कॉस्ट प्राइस पता है अपन को। अब बोलो हाँ सर बिल्कुल पता है, इक्वल्स टू इधर से अस्सी एस पी और छः S P eighty six S P हो जाएगा। अस्सी आर्टिकल का कॉस्ट प्राइस तो ये दिया है ना क्वेश्चन में ग्यारह हज़ार एक सौ अस्सी, वन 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 एट जीरो, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अब काट लो इसको दो से, तो दो पंजे दस, दो पंजे दस, दो नब्बे अठारह और जीरो, और ये फोर्टी थ्री टाइम्स, फोर्टी थ्री से ये कट जाएगा, फोर्टी थ्री वन ज़ा, इधर बचेगा कितना सात और पाँच बारह, तो ये हो जाएगा चार तीन बारह, तीन बार में चला जाएगा और ये जीरो। तो एक आर्टिकल का सेलिंग प्राइस क्या आ गया एक सौ तीस रुपये, यही अपन से पूछा था, ठीक है। आगे देखो question number four, the cost price of an article is this, it is sold as profit of sixteen percent, how would its selling price. देखो सिक्सटीन परसेंट का मतलब क्या हो जाता है, अब बोलो सर चार परसेंट का मतलब तो हमें पता है एक बटे पच्चीस होता है, तो सोलह परसेंट क्या हो जाएगा, इसमें चार का मल्टीप्लाई कर दो तो फोर बाई ट्वेंटी फाइव, मतलब पच्चीस रुपये की चीज़ कितने में बेची गई है, उनतीस रुपये में बेची गई है, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। पच्चीस का मतलब आपको दे रखा है छः हज़ार चार सौ पचास रुपये, पच्चीस से काटो पच्चीस पच्चीस छः छः सौ पच्चीस बचेगा दो जीरो जीरो, पच्चीस अट्ठे दो सौ, टू फिफ्टी एट, तो इसमें मल्टीप्लाई कर दो टू फिफ्टी एट का, ठीक है। देखो उनतीस अट्ठे कितना होता है दो सौ बत्तीस, दो हासिल आएगी तीन, उनतीस पंजे एक सौ पैंतालीस, तो पाँच और तीन आठ, इधर बचेगा सोलह, ठीक है। उनतीस दूनी अट्ठावन और सोलह कितना हो जाएगा आठ छः चौदह की चार, पाँच और एक छः और एक सात, सेवन फोर एट टू कौन से ऑप्शन में दिया है, ठीक है, आगे देखो question number five, a man sell goods at four percent loss on the cost price but he gives twenty gram instead of forty gram, what is the profit और लॉस percentage. देखो क्वेश्चन ये भी आसान है, ठीक है, बेईमान दुकानदार वाला क्वेश्चन है ये। इसको कैसे करते हैं, तो अब देखो चार परसेंट का लॉस हो रहा है, चार परसेंट का मतलब मैंने अभी बताया था आपको एक बटे पच्चीस होता है, ठीक है, मतलब पच्चीस रुपये की चीज़ कितने में बेची जा रही, चौबीस रुपये में बेची जा रही, बिल्कुल ठीक है। और क्या बोल रहा है कि चालीस ग्राम की बजाय वो कितना दे रहा है, बीस ग्राम, मतलब उसकी कॉस्ट कितने की लग रही है, आप बोलो सर कॉस्ट तो उसकी बीस ग्राम की लग रही, यहाँ कॉस्ट प्राइस यहाँ सेलिंग प्राइस, कॉस्ट उसकी बीस रुपये की लग रही और वो ले कितने रहा है, चालीस रुपये, ठीक है। बस इसको काट लेते हैं थोड़ा, ये जीरो से ये जीरो कट गई, दो से ये कट गया दो बार में, पच्चीस रुपये की चीज़ उसने कितने में बेची, मल्टीप्लाई कर लिया मतलब अपन ने इनका, तो चौबीस दूनी अड़तालीस रुपये में बेची, ठीक है। तो यहाँ फ़ायदा कितने का हुआ, आप बोलो सर फ़ायदा यहाँ से निकाल लो तेईस का, पच्चीस रुपये पे तेईस रुपये का फ़ायदा हुआ। अगर इसको चार चार से मल्टीप्लाई कर लें या सौ से मल्टीप्लाई कर दें, percentage आ जाएगा पच्चीस चौको सौ, तेईस चौको ninety two, ninety two percent का उसको क्या हुआ, प्रॉफिट हुआ, ठीक है। आगे देखो question number six, a dealer professor to sell his good at cost price uses nine hundred gram weight one kilogram की जगह, तो वो नौ सौ ग्राम की चीज़ कितने में बेच रहा है, एक हज़ार ग्राम में बेच रहा है। कितने का फ़ायदा हो रहा है उसको, तो आप बोलो सर सौ रुपये का फ़ायदा हो रहा है, कितने रुपये पे, नौ सौ रुपये पे, वन बाई नाइन आ गया। वन बाई नाइन का मतलब क्या होता है, eleven is to one by nine percent, ठीक है। आगे देखो question number seven, Harsh purchase a scooter for अड़तालीस हज़ार, he sold it at a loss of fifteen percent, with that money he purchase another scooter and sold it at a profit of twenty two point five percent, what is overall loss और प्रॉफिट percentage. तो देखो ये तो सक्सेसिव का केस है, इसमें अपन सक्सेसिव लगा लेते हैं। पहले उसने क्या किया, लॉस में बेचा पंद्रह परसेंट का, तो minus fifteen percent plus twenty two point five percent, या परसेंट रहने दो, minus fifteen into twenty two point five upon hundred. यहाँ से सॉल्व कर लेते हैं तो अपन को ये तो पता चल ही जाएगा कि प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ। देखो पाँच तिया पंद्रह, पाँच दूनी दस, ये आ गया बीस, ठीक है।
इसको और सॉल्व करें क्या, रहने दो, मल्टीप्लाई कर लो। ये टोटल कितना हो जाएगा, पाँच दो सात सैंतीस पॉइंट पाँच, नहीं ये सब्ट्रैक्ट होगा ना, तो इसमें से जाएगा बारह में से पाँच जाएगा सात बचेगा, और इधर एक में से एक गया जीरो, सेवन पॉइंट फाइव बचा, प्लस का सेवन पॉइंट फाइव बचा, ये भी माइनस में आएगा। पाँच तिया पंद्रह, एक काम करो पूरे से ही मल्टीप्लाई कर लो, नीचे हंड्रेड रहेगा आसानी रहेगी। पंद्रह पॉइंट पचहत्तर की पाँच, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह दूनी तीस और तीन तैंतीस, ठीक है। एक के बाद पॉइंट था और नीचे दो जीरो थे तो ये आ गया। इसमें three point three seven five और माइनस कर लो, तो यहाँ से डायरेक्ट अपने पास लॉस आ जाएगा। कितने का हुआ, सेवन पॉइंट फाइव माइनस करना है three point three seven five zero zero. दस में से पाँच जाएंगे पाँच बचेंगे, इधर नौ में से सात गए दो बचे, इधर चार में से तीन गए एक बचा, और सात में से तीन गए चार बचा। Four point one two five percent बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर निकाला। और इसका क्या हो रहा है, उसको प्रॉफिट हो रहा है, क्योंकि ये प्लस में आ रहा है ना, प्रॉफिट हो रहा है। कोई दिक्कत किसी को? कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखो question number eight. Question number eight है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, a manufacturer sell an item to the wholesaler dealer at profit of eleven percent, wholesale dealer same to retailer at fifteen percent profit, and the retailer turn to sell a customer for this price earning of nineteen percent profit. Cost price of manufacturer is. देखो सिंपल सा क्वेश्चन है, थोड़ी सी कैलकुलेशन बढ़ेगी इसमें, तो अपन कैलकुलेशन को जितना कम हो सकेगा उतना कर, कम करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। ऑप्शन भी बहुत दूर दूर दिए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। सबसे पहले देखो ग्यारह और पंद्रह का सक्सेसिव, ग्यारह इंटू पंद्रह अपॉन हंड्रेड, आप बोलो सर ठीक है कोई दिक्कत नहीं। इधर पाँच और एक छः और दो छब्बीस, प्लस इधर से देखो पंद्रह इंटू ग्यारह कितना आएगा, तो आप बोलो सर डेढ़ सौ प्लस पंद्रह एक सौ पैंसठ और दो के बाद point one point six five, तो पॉइंट सिक्स फाइव को इग्नोर कर देंगे, अकेले वन को जोड़ देंगे तो यह आ जाएगा सत्ताईस। अब इसके साथ उन्नीस का सक्सेसिव ले लो, तो सत्ताईस इंटू उन्नीस अपॉन हंड्रेड, ठीक है। ये कितना हो जाएगा, तो आप बोलो सर आठ और आठ सोलह, दो एक तीन और एक चार, फोर्टी सिक्स प्लस इसको मल्टीप्लाई करो तो उनतीस सत्ते एक उन्नीस सत्ते एक सौ तैंतीस के तीन हासिल किया एक तेरह, उन्नीस दूनी अड़तीस और तेरह, तो आठ तीन ग्यारह के एक तीन और एक क्या था, तेरह अड़तीस, तीन एक चार और एक पाँच, ठीक है। दो के बाद पॉइंट आएगा तो five point one three one three को इग्नोर करो, छियालीस और पाँच इक्यावन, इक्यावन परसेंट प्रॉफिट में बेच रहा है। इक्यावन परसेंट प्रॉफिट में अगर बेच रहे हैं इसका मतलब क्या है, तो आप बोलो सर सौ रुपये की चीज़ अगर अपन मान लेते हैं तो एक सौ इक्यावन में बेच रहे होंगे, तो एक सौ इक्यावन की वैल्यू अपन को गिवन है वन सेवन जीरो फोर फाइव, ठीक है। इसको डिवाइड कर लेते हैं इससे, वन सेवन जीरो फोर फाइव एक सौ इक्यावन से डिवाइड करो तो कितनी बार में जाएगा, आप बोलो सर एक बार में जाएगा, वन फिफ्टी वन आएगा, इधर से बचेगा दो, इधर से बचेगा नौ, दो नहीं एक ही बचेगा, और इधर से नौ, हाँ दस में से नौ जाएंगे, एक जाएगा नौ बचेगा, ठीक है, ठीक है। इधर से एक बचेगा, उतारा चार, फिर एक बार में जाएगा, और जैसे ही वन वन अपन ने दो बार देखा, अपन ने इस आंसर को टिक कर दिया, पूरा सॉल्व करने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। फिर भी और आगे लोग बाग बोलेंगे तो करके बताओ, तो वन फिफ्टी फोर, इधर से बचेगा फोर, उतारा अपन ने फाइव, कितनी बार में जाएगा, तो आप बोलो सर अब दो बार में जाएगा, दो बार में कितना हो जाएगा तीन सौ दो। अब देख लो आप एक सौ बारह कौन से ऑप्शन में दिख रहा है, इसी ऑप्शन में दिख रहा है, ये अपना करेक्ट आंसर हो गया। आगे देखो question number nine, a shopkeeper normally makes a profit of twenty percent in a certain transaction. He weighed 900 gram instead of 1 kg due to an issue with the weighing machine. If he charges 10% less than the weight what he normally charges, then what is the actual profit or loss? देखो चार्ज क्या कर रहा है वो, मेक अ प्रॉफिट ऑफ बीस परसेंट, बीस परसेंट का प्रॉफिट कमा रहा है, मतलब सौ रुपये की चीज़ कितने में बेच रहा है, एक सौ बीस रुपये में, ठीक है। वेइंग मशीन गलत यूज कर रहा है, मतलब वो नौ सौ रुपये की चीज़ कितने में बेच रहा है, एक हज़ार रुपये में, ठीक है। और दस परसेंट लेस कम चार्ज कर रहा है, मतलब सौ रुपये की चीज़ नब्बे रुपये में बेच रहा है। ये तीन कंडीशन अपन को दे रखी है, तीन कंडीशन दे रखी है, इनको सॉल्व कर लेते हैं। देखो एक जीरो से एक जीरो, ये नौ से ये नौ कट गया, ये दो जीरो से ये दो जीरो कट गए, ठीक है। ये एक जीरो और एक दो जीरो से ये दो जीरो कट गए। तो दस रुपये की चीज़ कितने रुपए में बेच रहा है वो, बारह रुपये में। कितने रुपए का फ़ायदा हो रहा है, दो रुपये का फ़ायदा दस रुपये पे। टू बाय टेन का मतलब सबको पता है बीस परसेंट प्रॉफिट होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, Subir claim to sell his item only five percent above the cost of production. मतलब सौ रुपये की चीज़ वो कितने में बेच रहा है, एक सौ पाँच रुपये में बेच रहा है। But uses weight that one K G return on it actually throughly nine sixty gram, मतलब नौ सौ साठ ग्राम की चीज़ वो एक हज़ार बोल कर टिका रहा है। यहाँ से सॉल्व कर लेते हैं इसको। देखो ये दो और एक तीन जीरो से ये तीन जीरो कट गई, तो नाइन्टी सिक्स रुपये की चीज़ वो एक सौ पाँच रुपये में बेच रहा है। कितने रुपए का फ़ायदा हो रहा है? चार और पाँच नौ रुपये का फ़ायदा हो रहा है। कितने रुपए पे? नाइन्टी सिक्स रुपीज़ पे इंटू हंड्रेड। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तीन से काटो, तीन तिरका नौ, तीन तिरका नौ, तीन दूनी छः, तीन बटे बत्तीस। चार से काट लो, चार आठ है बत्तीस, चार पच्चीस है सौ, पच्चीस तीन पचहत्तर बटे आठ। आठ से काटो तो देखो आठ नाम बहत्तर, नौ सभी ऑप्शन में दिया है, बचेगा कितना? तीन। पॉइंट लगाया, ये हो गया तीस, नौ तीन सत्ताईस, और तीन जिस ऑप्शन में देखा वो अपना आंसर हो गया। इसमें वन है, इसमें टू है, इसमें फाइव है, और पूरा सॉल्व करना है फिर इसको फिर सॉल्व कर लो, बचा कितना फिर? देखो नौ, नौ तीन सत्ताईस नहीं रहे, का मिस्टेक कर दी। आठ से डिवाइड करना है, आठ कितना बचा? तीन बचा, आठ तीन चौबीस, हाँ तो भी आंसर तो यही होगा, आठ तीन चौबीस चला जाएगा, बचेगा कितना? छः बचेगा। ठीक है, फिर लगाया जीरो, आठ सात छप्पन, फिर बचा चार, आठ पंजे चालीस, nine point three seven five exact answer आ गया। ठीक है, आगे देखो question number eleven, Rahul bought twenty dozen toys at a cost of rupees three seventy five each dozen. He sold each of the thirty three rupees. The profit percentage. देखो भैया उसने तीन सौ पचहत्तर रुपये के एक डजन के हिसाब से ख़रीदे, ठीक है, और कितने ख़रीदे? बीस डजन ख़रीदे। बेच कितने दिए? तो आप बोलो सर तैंतीस रुपये के एक के हिसाब से बारह मतलब एक डजन हो गए, और टोटल बीस डजन थे तो ये उसने बेचे। अब यहाँ से अपन इसको सॉल्व कर लेते हैं, पता चल जाएगा प्रॉफिट हुआ लॉस हुआ क्या हुआ। तो देखो बीस से बीस तो कट ही गया, ठीक है, तैंतीस इधर बचेगा चार पैंतालीस, तीन से काट लो, तीन ग्यारह या तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन पाँच पंद्रह, ठीक है, एक सौ पच्चीस में पाँच आता है, इधर सब नहीं कटेगा, तो मल्टीप्लाई कर लो, बारह एकम बारह के दो, बारह एकम बारह और एक तेरह, एक सौ बत्तीस, एक सौ पच्चीस रुपये की चीज़ एक सौ बत्तीस में बेची गई। कितने रुपए का फ़ायदा हुआ? तो आप बोलो सर सात रुपये का फ़ायदा हुआ एक सौ पच्चीस पे।
इंटू हंड्रेड, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौको सौ, सात चौको अट्ठाईस बटे पाँच, पचम पच्चीस, फाइव पॉइंट सिक्स अपना करेक्ट आंसर हो गया, बचेगा तीन, पाँच छक्का तीस। ठीक है, आगे देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, a pen was sold for rupees this at a profit of fifteen percent. If it is sold for this then what would be the profit percentage. देखो भैया एक सौ पंद्रह परसेंट की वैल्यू गिवन है अपन को कितनी, अट्ठाईस पॉइंट पचहत्तर। ठीक है, अपॉन हंड्रेड कर दो, बाद में देख लेंगे इसको। एक सौ पंद्रह कटेगा तेईस पंजे एक सौ पंद्रह या पाँच तेईस चा, पाँच से इसको काटो तो पाँच चम पच्चीस बचेगा तीन। ठीक है, पाँच सत्तर पैंतीस बचेगा दो, पचम पच्चीस। ठीक है, तेईस से इसको काटो, तेईस एकम तेईस बार में जाएगा, बचेगा चार इधर से और इधर से क्या बचेगा, तेईस एकम तेईस बार में क्या, तेईस दूनी छियालीस चला जाएगा, एक इधर से बचेगा एक इधर से बचेगा, तेईस पंजे एक सौ पंद्रह। ठीक है, तो हंड्रेड परसेंट कितना आ गया आप बोलो सर, ये आ गया पच्चीस बटे सौ, पच्चीस बटे सौ क्या हंड्रेड परसेंट नहीं वन परसेंट की वैल्यू आ गई। हंड्रेड परसेंट की बात करें तो पच्चीस सौ अपॉन सौ और सौ से सौ कट गया, मतलब कॉस्ट प्राइस आ गया अपने पास कितना, पच्चीस रुपये। पच्चीस रुपये कॉस्ट प्राइस आ गया, कितने में बेचा गया, पचहत्तर, पच्चीस पॉइंट पचहत्तर में, मतलब पॉइंट सेवन फाइव का फ़ायदा हो रहा है कितने पे, पच्चीस रुपये पे, इंटू हंड्रेड कर दो, पच्चीस तिया पचहत्तर, जीरो पॉइंट जीरो तीन इंटू हंड्रेड करेंगे तो तीन परसेंट का प्रॉफिट यहाँ से दिख रहा है, जो कि बी ऑप्शन में करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखो question number thirteen, why selling a fridge of अठारह हज़ार दो सौ Anu losses of fifteen percent, find the cost price of the fifteen. Selling price कितना दिया, अठारह हज़ार दो सौ, कितने का लॉस हो रहा है, फिफ्टीन परसेंट का, मतलब पचासी में बेचा गया हुआ, पचासी परसेंट में बेचा गया हुआ। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। सत्रह पंजे पचासी, सत्रह से इसको काटो, सत्रह एकम सत्रह बचेगा एक, सत्रह छिक्का एक सौ दो या सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस बचेगा एक, सत्रह से नहीं कट रहा, कोई दिक्कत नहीं है। पाँच से काट लो इसको, पाँच सत्रह हज़ार, पाँच तिया पंद्रह बचेगा कितना तीन, पाँच छिक्का तीस, पाँच चौको बीस और जीरो। ठीक है, तो सत्रह परसेंट की वैल्यू आ गई अपने पास थ्री सिक्स फोर जीरो। इसको डिवाइड बाय सत्रह करो, हंड्रेड परसेंट की वैल्यू चाहिए तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ठीक है, काट लेते हैं इसको, जो भी पॉइंट पॉइंट में आएगा अपन एग्जैक्ट आटा तो पूछा ही नहीं अपन से। तो देखो सत्रह दूनी चौंतीस बचेगा कितना, दो बचेगा, सत्रह एकम सत्रह और इक्कीस से अपन को दो ऑप्शन दिख रहा है, सत्रह एकम सत्रह, इधर बचेगा तीन चार सात, सत्रह चौको सठ दो बचेगा, सत्रह चौको अड़सठ बचा दो। ठीक है, फिर हो गया बीस, सत्रह एकम सत्रह बचा कितना तीन, फिर सत्रह एकम सत्रह, तो इक्कीस चार सौ ग्यारह अपना करेक्ट आंसर आ गया। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, fruit seller purchase three hundred banana at the rate of eighteen rupee per dozen and sold two hundred banana at the rate of twenty four per dozen, remaining bananas at the rate of इक्कीस रुपये पर डजन। ठीक है, नेट प्रॉफिट percentage बताना है। क्वेश्चन देखो आसान सा क्वेश्चन है, तीन सौ बनाना खरीदे उसने किस रेट में, अठारह रुपये पर डजन के हिसाब से। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। बेच कितने में दिए तो आप बोलो सर बेचे उसने दो सौ बनाना बेचे उसने चौबीस रुपये पर डजन के हिसाब से, और उसने सौ बनाना बेचे इक्कीस रुपये पर डजन के हिसाब से। ठीक है, ये उसका कॉस्ट प्राइस हो गया, ये उसका सेलिंग प्राइस हो गया। अब अपन को प्रॉफिट निकालना है। देखो सबसे पहले तो बारह कॉमन आके कट गया, ठीक है, ये दो जीरो कॉमन आके कट गई, ठीक है, और तीन आठ चौबीस, तीन सात इक्कीस, ठीक है। तो इधर से क्या आ गया, अठारह रुपये की चीज़ उसने कितने में बेची, सोलह प्लस सात, सोलह सात कितना हो जाएगा, छः सात तेरह, तेईस रुपये में। कितने रुपए का फ़ायदा हो रहा है आप बोलो सर, पाँच रुपये का फ़ायदा हो रहा है अठारह रुपये पे। ठीक है, इंटू हंड्रेड कर दो, कट जाएगा दो से नौ बार में, दो से कट जाएगा ये पचास बार में, और अपॉन में नौ एक ही ऑप्शन में दिख रहा है, यही अपना करेक्ट आंसर होगा। जिसको विश्वास नहीं है वो पूरा सॉल्व कर ले। ढाई सौ बटे नौ, नौ से काटो, नौ दूनी अठारह, बचेगा कितना, पाँच और दो सात, नौ सत्तर तिरसठ, बचेगा सात बटे नौ, सत्ताईस सही सेवन बाय नाइन परसेंट। ठीक है, आगे देखो question number fifteen. Giri bought an old machine for rupees two thousand and spend five hundred on its repair. He sold it for rupees four thousand. His profit percentage. देखो दो हज़ार रुपये की खरीदी और पाँच सौ रुपये इसमें स्पेंड कर दिए तो ढाई हज़ार की पड़ गई उसको, और चार हज़ार रुपये में बेच दी। कितने का फ़ायदा हो गया आप बोले उसे पंद्रह सौ रुपये का फ़ायदा हुआ उसको ढाई हज़ार रुपये पे। दो जीरो से दो जीरो इंटू हंड्रेड परसेंट निकालने के लिए पच्चीस चौको सौ, पंद्रह चौको साठ परसेंट। ठीक है, आगे देखो question number sixteen. A man sold a radio set and gain one eighth of its cost price. What is the profit percentage? देखो one eighth the cost price, अच्छा इसमें ये दिया है अठारह सौ रुपये में एक रेडियो सेट बेचने पर उसको वन एट रुपये का लाभ लाभ होता है, तो लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। ये ना भी देते तो भी अपना काम बन जाता। कैसे बन जाता? मान लिया अपन ने उसकी कॉस्ट कॉस्ट है आठ रुपये, अब इसका वन एट उसको प्रॉफिट हुआ है, मतलब एक रुपये का लाभ हुआ है, तो कितने में बेची होगी उसने? नौ रुपये में। अपन से प्रॉफिट पूछा है वन बाय एट। आप बोलो सर वन बाय एट का मतलब तो साढ़े बारह परसेंट होता है। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखते हैं question number seventeen. रघुवीर purchase some item for rupees sale but छत्तीस percent of those item could not be sold and went bad. However रघुवीर manage to sell the rest item at the at a price that help him earn overall profit of 28%. At what percentage above the cost price each item did Raghuveer sell of that did not get bad? देखो भैया क्वेश्चन क्या बोल रहा है, मान लो उसने सौ चीज़ें खरीदी, इसमें से छत्तीस चीज़ें ख़राब हो गई, छत्तीस परसेंट आइटम क्या हुआ कुड नॉट सेल मतलब ख़राब हो गए। छत्तीस परसेंट अगर ख़राब हो गए तो बचे कितने? आप बोलो सर छत्तीस ख़राब होगा, अगर चालीस होते तो साठ खर बचते, लेकिन छत्तीस हुए मतलब साठ से चार ज़्यादा, चौंसठ बचे, चौंसठ आइटम बचे। अब इस चौंसठ आइटम को उसको कितने में बेचना पड़ेगा कि यहाँ मिल जाए उसको कितने का फ़ायदा, अट्ठाईस परसेंट का, मतलब यहाँ सौ रुपये की चीज़ एक सौ अट्ठाईस में बेची है उसने, तो चौंसठ आइटम को कितने में बेचना पड़ेगा ये अपन से पूछा है।
बात समझ में आई? अरे उसके छत्तीस आइटम ख़राब हो गए तो वो तो बेच नहीं सकता, वो बचे आइटम को वो बेचेगा कितने में कि उसको ओवरऑल अट्ठाईस परसेंट का फ़ायदा हो जाए। बात समझ में आई? ठीक है, तो देखो चौंसठ आइटम की कॉस्ट प्राइस क्या हो जाएगी, आप बोलो सर चौंसठ रुपये, और उसको बेचना है कितने में, एक सौ अट्ठाईस में सभी आइटम को। कितने का फ़ायदा कमा लिया? तो देखो चौंसठ का डबल हो रहा है एक सौ अट्ठाईस, मतलब उसने हंड्रेड परसेंट फ़ायदा कमाया, जब जाके उसकी है ना इधर अट्ठाईस परसेंट का फ़ायदा हुआ है। बात समझ में आई? बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर एटीन है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, women sold her earphone for rupees two thousand and got a percentage profit equal to the numerical value of cost price, then the cost price of article. देखो क्वेश्चन सिंपल सा है, मान लेते हैं अपन उसकी कॉस्ट प्राइस है एक्स रुपये, ठीक है, तो उसने कितने में बेचा है, आप बोलो सर एक्स का हंड्रेड परसेंट में तो कॉस्ट प्राइस हो गई, प्लस एक्स परसेंट इतने में बेचा है उसने। कैसे? देखो ये हंड्रेड परसेंट को अपन ऐसे लिखेंगे, हंड्रेड से हंड्रेड मतलब ये तो कॉस्ट प्राइस हो गई, और एक्स परसेंट का उसको क्या हुआ, प्रॉफिट हुआ है, जितनी इसकी वैल्यू है ना न्यूमेरिकल उतने परसेंट का उसको प्रॉफिट हुआ है। तो ये आ गई अपने पास इक्वेशन, ठीक है, इसकी वैल्यू अपन को दी है दो हज़ार। अब एक तरीका तो ये है कि यहाँ से क्वाड्रेटिक बना के सॉल्व करो, दूसरा तरीका है कि ऑप्शन रख रख के देख लो, ऑप्शन रख रख के देखो, देखो यहाँ बनेगा कितना, सब में दो जीरो है, तो नीचे के ये दो जीरो से ये ऑप्शन के दो जीरो काट दो, ठीक है। आप बोलो सर ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ये दो जीरो भी कट गई। अब सीधा सीधा देख लो, ये x और वन प्लस एक्स है, किसको मल्टीप्लाई करने पे बीस आता है, तो आप बोलो सर पाँच, और इधर बनेगा छः, पाँच छः तीस होता है, दो और तीन को मल्टीप्लाई करने पे भी नहीं आता, छः और सात को मल्टीप्लाई करने पे भी नहीं आता, चार और पाँच को मल्टीप्लाई करने पे बीस आता है, तो ये अपना करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखो question number nineteen, an unauthorised rice dealer purchase rice for बत्तीस रुपये पर K G and sell for forty रुपये पर K G, but while selling he gives only nine hundred gram instead of one K G, find the actual profit percentage of dealer. देखो सबसे पहली बात तो बत्तीस रुपये की चीज़ कितने में बेच रहा है, चालीस रुपये में बेच रहा है। पहला प्रॉफिट तो ये हो गया। दूसरा प्रॉफिट क्या हुआ कि भी 900 ग्राम दे रहा है 1000 ग्राम की जगह, मतलब 900 ग्राम की चीज़ वो 1000 ग्राम बोलकर टिका रहा है, तो यहाँ फ़ायदा हो गया उसको। ओवरऑल प्रॉफिट यहाँ से कैलकुलेट कर लेते हैं, दोनों को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। मल्टीप्लाई करने से पहले अपन ये जीरो से ये जीरो, ये जीरो से ये जीरो काट लो, चार से ये कट जाएगा आठ बार में, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। चार से ये कट जाएगा चार बार, दो बार, मतलब चार दूनी आठ और पच्चीस चौको सौ, चार दूनी आठ, है ना, ठीक है। नौ दूनी अठारह रुपये की चीज़ वो पच्चीस रुपये में बेच रहा है। कितने का फ़ायदा हो रहा है? तो आप बोलोगे सर सात रुपये का फ़ायदा हो रहा है उसको अठारह रुपये पे, सात रुपये का फ़ायदा उसको अठारह रुपये पे हो रहा है, ठीक है। अब अपन को एक चीज़ पता है कि वन बाय नाइन की वैल्यू क्या होती है, eleven point one one percent, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो इधर सेवन बाय नाइन की वैल्यू क्या हो जाएगी, आप बोलो sir seventy seven point seven seven percent. इसको दो से डिवाइड कर दें तो ये अठारह हो जाएगा, मतलब इसको दो से डिवाइड करना पड़ेगा। दो से अपन जैसे ही डिवाइड करेंगे ये कितना बचेगा, तीन दूनी छः बचेगा सत्रह, दो अट्ठे सोलह, अड़तीस पॉइंट वाले भी दो ऑप्शन है, सोलह बचेगा एक, फिर दो अट्ठे सोलह, अड़तीस पॉइंट वाले का दो ऑप्शन है, एक ही ऑप्शन तो है, तो ये अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। दो अट्ठे सोलह, एक बचेगा दो अट्ठे सोलह, एट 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 चलता रहेगा, मतलब उनने अड़तीस पॉइंट नाइन मान लिया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, Vishnu sold two item X and Y for rupees six hundred each, thereby gaining of twenty percent on item S and losing of twenty percent on item Y, find overall loss और गेन परसेंटेज। देखो ट्वेंटी परसेंट का मतलब अपन को पता है एक बटे पाँच होता है, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। पहले वाले पे फ़ायदा हो रहा है बीस परसेंट का मतलब पाँच रुपये की चीज़ छः रुपये में बेची गई। दूसरे वाले पे घाटा हो रहा है कितने का, पाँच, एक बीस परसेंट का मतलब पाँच रुपये की चीज़ चार रुपये में बेची गई। इसके लिए छः का मतलब छः सौ है, तो एक का मतलब क्या आ गया, आप बोलो सर एक का मतलब आ गया सौ, मतलब यहाँ उसको फ़ायदा हो रहा है सौ रुपये का, कितने रुपए की चीज़ पे, पाँच सौ रुपये की चीज़ पे, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। इधर चार का मतलब छः सौ है, तो एक का मतलब कितना आ जाएगा, चार एकम चार, चार पंजे बीस, एक का मतलब आ गया डेढ़ सौ, मतलब उसको घाटा हो रहा है डेढ़ सौ रुपये का। इधर इसको फ़ायदा हो रहा है कितने रुपए की चीज़ पे, सात सौ पचास रुपये की चीज़ पे, ठीक है। ओवरऑल अगर अपन देखें तो उसको पचास रुपये का घाटा हो रहा है, कितने रुपए पे, सात पाँच बारह सौ पचास रुपये पे। जीरो से जीरो कट गया, पाँच से एक कट गया, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, एक बटे पच्चीस, एक बटे पच्चीस का मतलब क्या होता है, चार परसेंट का उसको घाटा हो रहा है, ठीक है। आके देखो question number twenty one, a dishonest dealer is selling sugar for forty rupees per K G.
Pretending that he is selling at a loss of 5 rupees per kg but actually give 800 gram instead of 1 kg. Falsity weight, actual loss और percentage. देखो अपन को क्या प्रिटेंड कर रहा है, पाँच रुपये का लॉस हो रहा है, मतलब वो पैंतालीस रुपये की चीज़ कितने में बेच रहा है, चालीस रुपये में बेच रहा है। ये तो वो बता रहा है दुनिया को, लेकिन एक्चुअल में क्या कर रहा है, वो आठ सौ ग्राम दे रहा है एक हज़ार ग्राम बोल के, ठीक है, मतलब आठ सौ रुपये की चीज़ एक, एक हज़ार रुपये में बेच रहा है। यहाँ से सॉल्व कर लो, ये दो जीरो से दो जीरो कट गई, चार से ये कट गया दो बार में, इधर बचा दस, ठीक है। पाँच से इसको काट लो, पाँच नाम पैंतालीस, पाँच दूनी दस, ये दो से ये दो कट गया, तो नौ रुपये की चीज़ दस रुपये में बेच रहा है, वन बाय नाइन का उसको फ़ायदा हो रहा है। और वन बाय नाइन का मतलब क्या होता है, eleven is to one by nine percent. आगे देखो question number twenty two, Sudhir claim to sell his item only eight percent above the cost of production, but he use weight that seven fifty gram return on it thoroughly, actually it is seven twenty gram. What is the actual percentage earn? देखो सुधीर क्या बोल रहा है, आठ परसेंट अबव बेच रहा है, मतलब सौ रुपये की चीज़ एक सौ आठ रुपये में बेच रहा है, बट वो सात सौ बीस ग्राम दे रहा है सात सौ पचास ग्राम की जगह। इसको कर लो सॉल्व। देखो ये एक जीरो से जीरो कट गई और बारह सिंह बहत्तर, बारह में एक सौ आठ, तीन दूनी छः, तीन तिरका नौ, पच्चीस चौको सौ, पच्चीस दिए पचहत्तर। तो आठ रुपये की चीज़ नौ रुपये में बेच रहा है, मतलब एक रुपये का फ़ायदा हो रहा है उसको कितने पे, आठ रुपये पे। एक रुपये का फ़ायदा आठ रुपये पे, मतलब साढ़े बारह percent, twelve point five percent correct answer. ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखो question number twenty three, a man were to sell his home theatre system for rupees चौदह हज़ार चार सौ, he would lose twenty five percent, but if he wants to gain twenty percent then sold for. देखो भैया उसने पच्चीस परसेंट लॉस पे मतलब पचहत्तर परसेंट में बेच दिया और पचहत्तर परसेंट की वैल्यू दी अपन को one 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 four four zero. ठीक है, बिल्कुल ठीक है। पच्चीस दिए पचहत्तर, पच्चीस चौको सौ, ठीक है, बिल्कुल ठीक है।
तीन से ये कट जाएगा, तीन चौको बारह, तीन अट्ठे चौबीस। हंड्रेड परसेंट की वैल्यू क्या आ जाएगी? आप बोलो सर चार आठ है बत्तीस की दो, चार चौको सोलह और तीन उन्नीस, वन नाइन टू और दो जीरो। ये आ गया उसका कॉस्ट प्राइस। अब अपन को एक सौ बीस परसेंट की वैल्यू निकालनी है, तो यहाँ से बीस परसेंट की निकाल लो पहले, पाँच से डिवाइड करके, पाँच तीन पंद्रह, बचेगा कितना चार, पाँच अट्ठे चालीस, पाँच चौको बीस, जीरो। ये आ गए बीस परसेंट, जोड़ दो दोनों को तो एक सौ बीस परसेंट किया जाएगी। जीरो चार आठ दो दस की जीरो, नौ तीन बारह और एक तेरह, तेईस, तेईस चालीस कौन से ऑप्शन में दिख रहा है? ए ऑप्शन में दिख रहा है, ये अपना करेक्ट आंसर हो गया। आगे देखो question number twenty four, a shopkeeper sells rice at a cost price but uses a faulty weight machine thus gains of profit of पच्चीस percent. By how many gram a rice he giving in one K G. देखो उसको लाभ हो रहा है कितने का, पच्चीस परसेंट का। पच्चीस परसेंट का मतलब चार रुपये की चीज़ वो कितने में बेच रहा है, पाँच रुपये में बेच रहा है। पाँच का मतलब दे रहा है वो एक हज़ार ग्राम, ठीक है। तो चार का मतलब क्या हो जाएगा, आप बोलो सर पाँच दूनी दस, एक का मतलब दो सौ ग्राम, चार का मतलब आठ सौ ग्राम। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर। एक के जी वो बोल के आठ सौ ग्राम चावल अकेले दे रहा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, Rajesh purchase a machine for rupees five thousand and paid two fifty for it transportation. If he sell machine for five thousand seventy five, what is the profit percentage. तो प्रॉफिट तो हो नहीं रहा, लॉस हो रहा है, तो प्रॉफिट वाले दो ऑप्शन हटा दो। कितने का लॉस हो रहा है आप बोलो सर उसने पाँच हज़ार दो सौ पचास में ख़रीदी, ठीक है, ये ढाई सौ रुपये भी उसके ख़रीदी में ही गिनाएंगे, वो पाँच हज़ार पचहत्तर में भेज दी, तो कितने का घाटा हो गया, एक सौ पचहत्तर रुपये का। एक सौ पचहत्तर रुपये का घाटा कितने पे, पाँच हज़ार दो सौ पचास रुपये पे, इंटू हंड्रेड, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। ये जीरो से ये जीरो काट दो, पच्चीस सत्तर एक सौ पचहत्तर, पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस एकम पच्चीस, सात दिया इक्कीस, वन बाय थ्री, तो ये क्या आ जाएगा, अब बोलो सर थ्री पॉइंट थ्री थ्री आ जाएगा, ये टेन बाय थ्री हो गया, ठीक है। अगर वन बाय थ्री होता तो थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री आता, लेकिन वन बाय थ्री नहीं है, टेन बाय थ्री है, तो थ्री पॉइंट थ्री थ्री आ जाएगा, ठीक है। आगे देखो question number twenty six, if sixty percent of a number is equal to the three fourth of the another number, what is the ratio of the first and the second number. Sixty percent of a number is equal to the three fourth of another number. तो इनका ratio बताना है अपन को। सिक्सटी परसेंट का मतलब क्या हो जाएगा, आप बोलो सर सिक्सटी फोर का परसेंट का मतलब होता है थ्री बाय फाइव, थ्री से थ्री कट गए, एक्स अपॉन वाई आ गया अपने पास क्या, five by four. D option correct answer. पहली संख्या और दूसरी संख्या का ratio ही पूछा था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है अपने सामने, इसमें क्या बोला, the ratio, ये मिसप्रिंट है इसमें, इधर पचास दिया, यही सही है, ये सात सौ पचास गलत है, ठीक है। The ratio of the cost price of mark price, cost price marked price, इनका ratio गिवन है कितना, फोर ratio सेवन, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे क्या बोल रहा है, discount ऑफ पच्चीस परसेंट गिवन, तो यहाँ से अपन सीपी भी निकाल सकते हैं। इस पर पच्चीस परसेंट का discount दिया मतलब पचहत्तर परसेंट में बेचा गया हुआ, तो थ्री बाय फोर, इस फोर से दोनों मल्टीप्लाई कर दो, चार चौको सोलह, सात चौको अट्ठाईस और सात दिया इक्कीस। सोलह रुपये की चीज़ कितने में बेची गई, इक्कीस रुपये में बेची गई, ठीक है। The shopkeeper made profit of पचास रुपये, कितने का प्रॉफिट बन रहा है यहाँ से आप बोलो सर पाँच यूनिट का, ये पाँच यूनिट का मतलब पचास रुपये है, तो एक यूनिट का मतलब दस रुपये आ गया, तो सोलह यूनिट का मतलब क्या हो जाएगा, एक सौ साठ रुपये। कॉस्ट प्राइस पूछा था अपन से, ठीक है। आगे देखो question number twenty eight, a shopkeeper claim that he is selling sugar at सत्ताईस रुपये पर के जी, which cost him thirty रुपये per kg, but he gives seven fifty gram instead of thousand gram. What is profit और लॉस। देखो तीस रुपये की शुगर वो बेच रहा है कितने में, सत्ताईस रुपये में बेच रहा है, और सात सौ पचास ग्राम की जगह कितना दे रहा है, एक हज़ार ग्राम दे रहा है। तो यहाँ से इसका प्रॉफिट निकाल लेंगे अपन, बिल्कुल आसानी से निकाल लेंगे। एक और दो जीरो से ये दो जीरो कट गई, पच्चीस दिया पचहत्तर, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री जा नाइन, ठीक है। पच्चीस रुपये की चीज़ कितने रुपए में बेच रहा है वो, तीस रुपये में बेच रहा है, पाँच रुपये का फ़ायदा हो रहा है पच्चीस रुपये पे। percentage की बात करें तो पच्चीस चौको सौ, पाँच चौको बीस, बीस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है उसको, ठीक है। आगे देखो question number twenty nine, forty percent of the cost price of an article is equal to the thirty percent of the selling price. Approximate percentage of profit और loss on the cost price. Forty percent of cost price of an article is equal to the thirty percent of its selling price, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। ये percentage से percentage काटो, जीरो से जीरो काटो, सी पी अपॉन एस पी का ratio आ गया थ्री बाय फोर, क्या आ गया थ्री बाय फोर, मतलब तीन रुपये की चीज़ चार रुपये में बेची गई, तो एक रुपये का फ़ायदा हुआ कितने रुपये पे, तीन रुपये पे। और वन बाय थ्री का मतलब क्या होता है, thirty three point three three percent profit, ठीक है।
आगे देखो question number thirty, if half of the quantity of sugar in a bag sold at a profit of twenty percent, a quarter of the quantity of sugar in the bag was sold for profit of sixteen percent and remaining sugar sold for profit of 24%. Then the total obtained by selling sugar in the bag was 90 rupees. What is the cost price of the entire sugar? देखो क्वेश्चन बिल्कुल आसान है, अपन मान लेते हैं कि टोटल उसके पास चार के जी शुगर है, ठीक है, क्योंकि हाफ और क्वार्टर कर रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। हाफ का मतलब हो जाएगा वन बाय टू, मतलब दो के जी उसने कितने में बेची, बीस परसेंट प्रॉफिट, मतलब चार के जी शुगर उसने चार सौ रुपये की खरीदी, ठीक है, सौ रुपये एक के जी का कॉस्ट प्राइस हो गया। तो दो के जी उसने कितने में बेच दी होगी, आप बोलो सर बीस परसेंट एक पे कमाया है, मतलब एक सौ बीस में बेची होगी, तो दो के जी दो सौ चालीस रुपये में बेच दी होगी, ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर क्या बोल रहा है, फिर बोल रहा है क्वार्टर मतलब वन बाय फोर, मतलब एक के जी, एक के जी उसने कितने में बेची, सोलह परसेंट के प्रॉफिट पे, सोलह परसेंट मतलब सौ रुपये पे सोलह परसेंट, एक सौ सोलह रुपये में बेची होगी, ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। बची क्या बोल रहा है, रिमेनिंग को उसने बेचा चौबीस परसेंट, मतलब एक सौ चौबीस रुपये में बेची होगी, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। The total profit by selling sugar bag is ninety रुपये। यहाँ से टोटल प्रॉफिट कितना आ रहा है, जोड़ लो, छः चार दस की जीरो, चार और चार आठ, और ये चार, चार सौ अस्सी रुपये। यहाँ से आ रहा है अस्सी रुपये, अस्सी रुपये का मतलब दिया क्वेश्चन में नब्बे रुपये, आठ का मतलब नौ। अपन से क्या पूछा, number of quantity of sugar, तो एक का मतलब क्या आ जाएगा, आप बोलो सर नाइन बाय एट। तो अपन से पूछा उस सामग्री का कुल क्रय मूल्य, ठीक है, चार सौ का मतलब बताना है, चार सौ से मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ भी चार सौ से मल्टीप्लाई कर दो, तो आठ पंजा चालीस जीरो, नौ पंजा पैंतालीस, साढ़े चार सौ रुपये आ गया उसका क्रय मूल्य, ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है अपने सामने, इसमें क्या बोला, by using faulty weight a दुकानदार a shopkeeper cheats to extend six percent while buying and selling rice, find the gain percent. देखो इधर आती इनिशियल वैल्यू, इधर आएगी फाइनल वैल्यू। खरीदते टाइम भी बेईमानी कर रहा है और बेचते टाइम भी बेईमानी कर रहा है। खरीदते टाइम कैसे बेईमानी करेगा, आप बोल रहे हैं सर छः परसेंट की बेईमानी कर रहा है। छः परसेंट की बेईमानी मतलब, मतलब उसने उसको नाइन्टी फोर रुपीज़ दिए और सौ रुपये का सामान ले आया, ठीक है, या फिर अपन बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं कि उसने उसको सौ रुपये दिए और एक सौ छः रुपये का सामान ले आया। ये तो खरीदते टाइम बेईमानी हो गई, ठीक है। बेचते टाइम बेईमानी कैसे करेगा? बेचते टाइम बेईमानी ये करेगा कि उससे बोला भैया कि सौ रुपये का सामान दे रहा हूँ मैं तुझे, सौ रुपये का सामान दे रहा हूँ, लेकिन दिया नाइन्टी फोर रुपीज़ का ही सामान। तो ये ratio आ गया अपने पास। इसको सॉल्व कर लो, सौ से सौ कट गया, नाइन्टी फोर रुपीज़ की चीज़ कितने में बिक रही है? एक सौ छः रुपये में बिक रही है। टोटल कितने का फ़ायदा हो रहा है आप बोलो सर बारह रुपये का फ़ायदा हो रहा है उसको नाइन्टी फोर रुपीज़ पे, इंटू हंड्रेड percentage प्रॉफिट आ जाएगा। इसको काट लेते हैं, ये कट जाएगा छः, ये बचेगा फोर सेवन, ठीक है, छः सौ बटे सैंतालीस। इसको बढ़िया भाग करते हैं सैंतालीस से, तो एक बार में जाएगा सैंतालीस, बचेगा कितना तीन एक तेरह एक सौ तीस, दो बार में चला जाएगा चार दूनी आठ, सात दूनी चौदह की चार, चार दूनी आठ और एक नौ, इधर बचेगा छः और इधर बचेगा बारह तीन छत्तीस, और बारह से एक ही ऑप्शन दिख रहा है, ये अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखते हैं question number thirty two, a table fan passing through a two hands, it sold finally at a profit of thirty percent of the original cost price. If the first dealer make a profit of 25%, then profit made by the second dealer. देखो मान लेते हैं अपन सौ रुपये की चीज़ है, पहले डीलर ने पच्चीस रुपये का फ़ायदा कमाया तो एक सौ पच्चीस में बेचा हुआ, ठीक है, और फाइनली कितने में बेचा है? ओरिजिनल कॉस्ट प्राइस मतलब एक सौ तीस रुपये में, ठीक है। तो इसने कितने रुपए का फ़ायदा कमाया आप बोलो सर पाँच रुपये का, पाँच परसेंट मत बोल देना नहीं तो गलत हो जाएगा, ये आंसर तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि देखो पाँच रुपये का फ़ायदा कमाया उसने, उसकी कॉस्ट प्राइस तो ये रही ना, उसकी कॉस्ट प्राइस एक सौ पच्चीस है, पाँच से इसको काटो, पाँच दूनी दस, पचम पच्चीस, एक बटे पच्चीस, एक बटे पच्चीस का मतलब क्या होता है चार परसेंट, पाँच परसेंट का नहीं कमाया उसने, चार परसेंट का प्रॉफिट कमाया, ठीक है। आगे देखो question number thirty three, a vendor bought oranges for at five for fifteen rupees and sold for three for five rupees, find loss. देखो उसने पाँच खरीदे कितने के, पंद्रह रुपये के, और बेच कितने दिए, तीन बेच दिए उसने पाँच रुपये के। तो ये तो बहुत गलत बात है भैया, पाँच पंद्रह रुपये खरीदे, तीन पाँच रुपये के बेच दिए, अपन ऐसा तो निकाल ही नहीं पाएंगे। ये क्वांटिटी को सेम करो, क्वांटिटी को सेम करने का मतलब क्या है, पंद्रह बना लो, तो इसमें तीन से मल्टीप्लाई कर लेंगे और इसमें पाँच से मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो क्वांटिटी सेम बन गई। हम बोलोगे हाँ सर ठीक है सेम बन गई, तो ये कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी पंद्रह और ये हो जाएगी पैंतालीस, ये हो जाएगा पंद्रह और ये हो जाएगी पच्चीस। अब अपन को साफ साफ दिख रहा है पैंतालीस रुपये की चीज़ पच्चीस रुपये में बेच रही है, बीस रुपये का घाटा हो रहा है उसको पैंतालीस रुपये पे इंटू हंड्रेड percentage आ जाएगा। पाँच चौको बीस, पाँच नाम पैंतालीस, four by nine, one by nine का मतलब क्या होता है, ये वन बाय नाइन का मतलब होता है eleven is to one by nine percent, four by nine का मतलब हो जाएगा forty four is to four by nine percent. ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखो question number thirty four, a pen passing through two hand finally sold for profit of forty four percent of original cost price. First dealer make a profit of twenty percent, then profit made by the second dealer. देखो सौ रुपये की चीज़ पहले डीलर ने एक सौ बीस में बेच दी और फाइनली एक सौ चवालीस परसेंट का प्रॉफिट हुआ, मतलब एक सौ चवालीस में बेची गई ओरिजिनल कॉस्ट प्राइस के हिसाब से। तो इसने कितने का फ़ायदा कमाया आप बोलो सर, इसने कमाया चौबीस रुपये का, चौबीस रुपये का फ़ायदा कमाया एक सौ बीस रुपये पे, तो बारह दूनी चौबीस, दो बटे दस का मतलब एक बटे पाँच, और एक बटे पाँच का मतलब सबको पता है बीस परसेंट होता है। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर नहीं है इसमें, ठीक है। If fifteen K G of sugar sugar cost छः सौ रुपये, what is the cost of twenty five K G sugar. देखो पंद्रह के जी कॉस्ट शुगर की कॉस्ट कितनी है, छः सौ के जी, तीन से काट लो, पाँच के जी शुगर की कॉस्ट कितनी हो जाएगी, दो सौ रुपये। पच्चीस के जी की पूछिए, पाँच से मल्टीप्लाई कर दो, पच्चीस के जी शुगर, पाँच दूनी दस, एक हज़ार रुपये। ये क्या क्वेश्चन था, पता नहीं क्या क्वेश्चन था, आसान क्वेश्चन था। ठीक है, आगे देखते हैं। Giri bought an old machine for rupees two thousand and spend five hundred on its repair, he sold it for four thousand, profit percent. देखो ढाई हज़ार की खरीदी उसने, चार हज़ार में बेच दी, कितने का फ़ायदा हुआ, पंद्रह सौ रुपये का। कितने रुपए पे, ढाई हज़ार रुपये पे। जीरो से जीरो, पाँच तीन पंद्रह, पचम पच्चीस, तीन बटे पाँच, तीन बटे पाँच का मतलब क्या होता है, साठ परसेंट। आगे देखो question number one, Puneet sold an article for this price at a loss of पचास percent. If Puneet sell article at a loss of तीस percent, what will be the selling price. तो पचास परसेंट लॉस पे बेचा मतलब पचास परसेंट में ही बेचा हुआ, पचास परसेंट की वैल्यू दी है अपन को इक्कीस हज़ार सात सौ पचास, तो यहाँ से पच्चीस परसेंट की वैल्यू अपन आसानी से निकाल सकते हैं। पच्चीस परसेंट की क्या, दस परसेंट की निकाल लो, क्योंकि तीस करना है ना, दस परसेंट की निकालो, इसको पाँच से काटो, दस परसेंट आ जाएगा। पाँच से इसको काटेंगे, पाँच चौको बीस, पाँच तीन पंद्रह, पचम पच्चीस और जीरो, ये आ गई दस परसेंट की वैल्यू। अब अपन को क्या चाहिए, तीस परसेंट लॉस पे बेचना है, मतलब सत्तर परसेंट में बेचना पड़ेगा। सात से मल्टीप्लाई कर दो, सात जीरो जीरो, सात पन्ना पैंतीस की पाँच हासिल की आएगी तीन, सात तीन इक्कीस और तीन चौबीस की चार हासिल की आएगी दो, सात चौको अट्ठाईस और दो तीस, तीस हज़ार चार सौ पचास। ये देखो भैया फिर टाइपिंग मिस्टेक, ये दो इधर नहीं आएगा, सत्रह सौ पचास है तो ये दो नहीं होगा, ये दो नहीं होगा तो इधर कितना आएगा, ये आ जाएगा तीन सौ पचास, तो ये हो जाएगा कितनी, तीन सौ पचास ही आएगा ना, पाँच से काटेंगे पाँच तीन पंद्रह, बचेगा दो पचम पच्चीस जीरो। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। यहाँ सात से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, सात जीरो जीरो, सात पंजे पैंतीस, सात तीन इक्कीस और तीन चौबीस, चौबीस सौ पचास, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर। ठीक है, ये टाइपिंग मिस्टेक है, इधर टू नहीं आना चाहिए था, सत्रह सौ पचास करेक्ट आंसर होगा। आगा देखो question number two, a bought a bag of and a bottle of a total नौ सौ रुपये। He sold bottle at a profit of twelve percent and bag profit of twenty percent. He earned total profit of this. Then calculate the cost price of bottle. देखो इसकी कॉस्ट प्राइस अपन ने मान ली एक्स, दूसरे की मान ली, बैग की मान ली एक्स, बॉटल की मान ली वाई, तो एक्स प्लस वाई है नौ सौ रुपये। ठीक है, बोलो सर ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। प्रॉफिट कितना कितना कमाया, बारह परसेंट इधर कमाया, मतलब एक्स का बारह percent, twelve percent of X plus Y का बीस परसेंट बराबर कितना दिया, एक सौ साठ पॉइंट अस्सी। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। percentage अपॉन दो जीरो बन जाएंगे तो ये बन जाएगा सोलह सौ अस्सी। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। इधर कॉमन दिख रहा है चार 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 से कट जाएगा, चार तीन बारह, चार पंजे बीस, चार चौको सोलह, जीरो चार दूनी आठ जीरो। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ से आ रहा है अपने पास three x plus five Y equals to four zero two zero, और एक्स प्लस वाई है अपने पास क्या, नौ सौ। तो अगर अपन थ्री एक्स थ्री इसको लिख सकते हैं अपन, देखो ये फोर जीरो टू जीरो है, फाइव वाई को अपन लिख सकते हैं three Y plus two Y लिख सकते हैं, तो यहाँ से थ्री कॉमन आ जाएगा, एक्स प्लस वाई बचेगा प्लस टू वाई बचेगा equals to four zero two zero. X plus Y की वैल्यू अपन को पता है नौ सौ, तो ये हो जाएगा नौ तीन सत्ताईस सौ, इसमें से माइनस कर लो, बचेगा कितना दो, दस में सात जाएंगे नौ, दस में सात जाएंगे तीन बचेगा, इधर बचेगा एक। तो वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी, डिवाइड बाय टू, तो ये हो जाएगा कितना, दो छिंग बारह, दो छिंग बारह, छः सौ साठ। बोतल का कॉस्ट प्राइस आ गया छः सौ साठ रुपये। अपन से बोतल का ही पूछा है। अब बैग है ना बोतल, एक बैग और एक बोतल। दूसरे वाले का कितना आएगा आप बोलो सर, दूसरे वाले का नौ सौ में से माइनस करना, छः सौ साठ, जीरो चार आठ में से छः गए दो, दो सौ चालीस, दो सौ चालीस आएगा। क्योंकि यहाँ देखो बैग और बोतल, बैग तो ज़्यादा में खरीदी जाएगी ना, और बैग का ही ट्वेंटी परसेंट था, मतलब ये बैग का था, ये अपन से मिस्टेक हो गई है ना, ट्वेंटी परसेंट वाला बैग का था, तो बाय क्या है, बैग की है, बोतल की ये है दो सौ चालीस रुपये। ठीक है, आगे देखो question number three, a person sold a carpet for three sixty at a loss of ten percent, what price should he been sold twenty percent. देखो तीन सौ साठ रुपये में बेची उसने दस परसेंट के लॉस पे, मतलब ये नब्बे परसेंट की वैल्यू है, तो यहाँ से इसको काट लो, नौ चौको छत्तीस, चालीस, दस परसेंट की वैल्यू आ गई चालीस। अपन को चाहिए गेन बीस परसेंट का, मतलब एक सौ बीस परसेंट की वैल्यू चाहिए, तो बारह से मल्टीप्लाई कर लो, बारह चौको अड़तालीस, चार सौ अस्सी रुपये में बेचना पड़ेगा। ठीक है, आगे देखो question number four, a helmet is sold for सोलह सौ पचास at a profit of ten percent, selling price this then the what will be the profit percentage. देखो एक सौ दस परसेंट की वैल्यू गिवन है अपन को सोलह सौ पचास, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। ग्यारह से काट लो, ग्यारह धाम की एक सौ दस, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह पंजे पचपन, सौ परसेंट की वैल्यू क्या आ गई, पंद्रह सौ रुपये, तो पंद्रह सौ रुपये आ गई। आप बोलो सर ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, पंद्रह सौ रुपये आ गई। पंद्रह सौ रुपये की चीज़ कितने में बेची गई है, इक्कीस सौ रुपये में बेची गई। प्रॉफिट कितने का हो रहा है, छः सौ रुपये का, कितने पे, पंद्रह सौ रुपये पे, इंटू हंड्रेड, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, तीन दूनी छः, तीन पाँच पंद्रह, दो बटे पाँच प्रॉफिट आ रहा है, और दो बटे पाँच का मतलब क्या होता है, चालीस परसेंट प्रॉफिट आता है। ठीक है, आगे देखो question number five, Shivani purchased five pens for rupees six hundred, she sells these five pens at a rate of fifty rupees per pen. What is the approximate loss percentage Shivani occurred selling of five pen. देखो ये क्या बोल रहा है, शिवानी ने पांच पेन खरीदे, कितने रुपए के, छः सौ रुपये के खरीदे, और उसने पचास रुपये पर पेन के हिसाब से पांच पेन कितने में बेच दी। तो आप बोलो सर पचास रुपये का पेन, अगर एक पेन बेचा है तो पांच पेन उसने कितने में बेचे होंगे, ढाई सौ रुपये में। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ से उसको कितने रुपए का लॉस हो रहा है, तीन सौ, साढ़े तीन सौ रुपये का लॉस हो रहा है कितने पे, छः सौ रुपये पे, इंटू हंड्रेड। देखो पचास से तो कम होगा, पचास से क्या कम, क्या पचास परसेंट से ज़्यादा होगा, सभी ऑप्शन पचास परसेंट से ज़्यादा। ये जीरो से ये जीरो, पाँच सत्ता पैंतीस, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, सात बटे बारह। ठीक है, इसको अपन ऐसे सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। कैसे कि एक बटे चार की वैल्यू क्या होती है, तो आप बोलो सर एक बटे चार की वैल्यू होती है पच्चीस परसेंट। ठीक है, सात बटे चार की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो आप बोलो सर पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर, तो ये हो जाएगा एक सौ पचहत्तर। और इसको तीन से डिवाइड कर दो, तो इसको तीन से डिवाइड कर लेते हैं, तो एक सौ पचहत्तर तीन से डिवाइड करेंगे, तीन पाँच पंद्रह, बचेगा कितना दो, तीन आठ है चौबीस, बचेगा एक पॉइंट लगाएंगे three three, fifty eight point three three percentage. ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखो question number six, the cost price of twenty seven article is same as the selling price of eighteen article. Cost price of twenty seven article is equal to the eighteen article का सेलिंग प्राइस। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। ratio हो जाएगा नौ तीन सत्ताईस, नौ दूनी अठारह, C P upon S P का ratio क्या आ गया दो अपॉन तीन। दो रुपये की चीज़ तीन रुपये में बेची जा रही, एक रुपये का फ़ायदा हो रहा है, दो रुपये पे मतलब पचास परसेंट का फ़ायदा हो रहा है। ठीक है, आगे देखो question number seven, an article is sold at a loss of forty percent, the nominal amount of loss is approximately what percent of the selling price of the article. देखो भैया सीधी सी बात है, सौ रुपये की चीज़ चालीस परसेंट लॉस पे बेची गई, मतलब साठ रुपये में बेची गई, ये बात सही है। अब बोलो हाँ सर ठीक है, चालीस रुपये का लॉस हो रहा है, कितने का लॉस हो रहा है, चालीस रुपये का लॉस हो रहा है। ओपन से क्या बोला, the nominal amount of loss, मतलब जो चालीस रुपये हैं ये सेलिंग प्राइस आर्टिकल के कितने percentage है। तो यहाँ से देख लो, दो दूनी चार, दो तीन छः, टू बाई थ्री परसेंट का मतलब क्या होता है sixty six point six six percent. ठीक है, आगे देखो question number eight, the selling price of a plate is one forty percent of its cost price, what is the profit percentage. किसी प्लेट की सेलिंग प्राइस एक सौ चालीस परसेंट है उसकी कॉस्ट प्राइस की, अगर अपन कॉस्ट प्राइस सौ रुपये मानते हैं तो सौ रुपये का एक सौ चालीस परसेंट क्या होगा, सौ से सौ कट गया, एक सौ चालीस रुपये हुआ, मतलब कितने का फ़ायदा हो रहा है उसको, चालीस रुपये का।
क्वेश्चन में कोई दम, कोई दम नहीं है। आगे देखते हैं question number nine. Krishna buy a cow for rupees fifteen thousand after one year he sell for अठारह सौ पचास, अठारह हज़ार पाँच सौ। After one year again he buy same cow for उन्नीस हज़ार and he sell it for this money. What is overall percentage. देखो भैया उसने पंद्रह हज़ार की खरीदी, कितने में बेच दी? आप बोलो सर अठारह हज़ार पाँच सौ रुपये में बेच दी। फिर उसने उन्नीस हज़ार की खरीदी, कितने में बेच दी? बाईस हज़ार तीन सौ रुपये में बेच दी। तो टोटल कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस को जोड़ लेते हैं, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ से जोड़ो जीरो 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 नौ पाँच चौदह की चार और दो और एक तीन, चौंतीस हज़ार रुपये की खरीदी उसने। जीरो जीरो इधर से देखो पाँच तीन आठ, आठ दो दस की जीरो हासिल किया एक चार, इतने में उसने बेच दी, ठीक है। कितने का फ़ायदा हुआ तो आप बोलो सर इसमें से इसको माइनस कर लो चौंतीस हज़ार को, तो देखो जीरो जीरो आठ दस में चार जाएंगे छः, छः हज़ार आठ सौ रुपये का फ़ायदा हुआ उसके कितने पे, चौंतीस हज़ार रुपये पे, ठीक है, इंटू हंड्रेड। ये दो जीरो से दो जीरो, एक जीरो से एक जीरो, चौंतीस दूनी अड़सठ, बीस परसेंट का फ़ायदा हुआ उसको, ठीक है। आगे देखो question number one, an article is sold at पच्चीस percent loss if its cost price is double and selling price is increased by छः सौ साठ रुपये, then the profit of twenty percent, what is the original cost price. देखो भैया क्या बोल रहा है, एक आर्टिकल सौ रुपये का मान लेते हैं अपन, उसकी ओरिजिनल कॉस्ट प्राइस पच्चीस परसेंट लॉस पे बेचा गया, मतलब पिचहत्तर रुपये में बेचा गया, ठीक है। अब कॉस्ट प्राइस को कर दिया डबल, ठीक है, तो ये हो गया दो सौ रुपये और उसको छः सौ साठ रुपये बढ़ा दिया, and there is a profit of twenty percent. Twenty percent का प्रॉफिट हो रहा है, मतलब कितने में बेचा गया होगा, दो सौ चालीस में, ठीक है। यहाँ से इंक्रीमेंट कितने का दिख रहा है, तो आप बोलो सर इंक्रीमेंट दिख रहा है अपन को पच्चीस ये और चालीस ये, तो चालीस और बीस साठ पैंसठ, एक सौ पैंसठ रुपये का इंक्रीमेंट दिख रहा है। एक सौ पैंसठ की वैल्यू दी है अपन को छः सौ साठ रुपये, एक सौ पैंसठ की वैल्यू अगर छः सौ साठ रुपये तो इसको काट लो, पाँच तीय पंद्रह, पाँच तीय पंद्रह, तो ये दिख गया अपन को तैंतीस पंजे एक सौ पैंसठ, तैंतीस दूनी छियासठ और पाँच चौके बीस, एक का मतलब चार है। तो अपन ने जो ओरिजिनल कॉस्ट प्राइस सौ रुपये मानी थी वो कितनी हो जाएगी, चार सौ रुपये हो जाएगी, ठीक है।
ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर टू है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, the selling price of article A and B are same, A sold at अट्ठाईस percent profit and B sold at twenty four percent loss. The selling price of both article are this, then the what is the cost price of A and B. अपन देखो क्या कर लेते हैं, कॉस्ट प्राइस को मान लेते हैं ए और बी, इसका कॉस्ट प्राइस मान लिया अपन ने एक्स, इसका मान लिया वाई, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको बेचा गया है अट्ठाईस परसेंट प्रॉफिट पे, कितने पे, अट्ठाईस परसेंट प्रॉफिट पे, ए को मतलब एक सौ अट्ठाईस परसेंट एक्स में बेचा गया हुआ, बोलो सर ठीक है। प्लस इसको बेचा गया है चौबीस परसेंट लॉस पे, चौबीस परसेंट लॉस मतलब सेवेंटी सिक्स परसेंट और बाय में बेचा गया, और इसकी वैल्यू दी अपन को फोर एट सिक्स फोर जीरो, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अपन से कॉस्ट प्राइस ए और बी का कॉस्ट प्राइस पूछा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, करते हैं सॉल्व। तो सबसे पहले percentage हटा दो, इंटू हंड्रेड, दो जीरो बढ़ गई। अब इधर चार कॉमन दिख रहा है, इसमें भी दिख रहा है, इसमें भी दिख रहा है, यहाँ से कट जाएगा, आप बोलोगे सर यहाँ से भी कट जाएगा, चार से ही कट जाएगा, चार तीन बारह, चार दूनी आठ, उन्नीस चौको छिहत्तर, इसको काटो, चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार एकम चार, चार छः चौबीस, और ये जीरो जीरो जीरो। यहाँ से आ गया अपने पास बत्तीस एक्स उन्नीस वाई, बत्तीस एक्स प्लस उन्नीस Y equals to one two one six zero zero zero. और एक चीज़ और बोल रखी है अपन से, क्या बोल रखी है कि दोनों की सेलिंग प्राइस सेम है, दोनों की सेलिंग प्राइस सेम है। इसका मतलब क्या है कि ये भी बराबर है, मतलब, मतलब क्या कि यहाँ भी टू से मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ भी टू से मल्टीप्लाई कर दो तो इसके बराबर है। तो अपन इसकी जगह क्या रख सकते हैं, इसी को रख सकते हैं, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। दो सौ और दो से क्या, चार से अभी भी कट जाएगा, चार आठ बत्तीस, चार तीन बारह, जीरो, चार चौको सोलह, जीरो जीरो, ठीक है। फिर आठ से ही काट लो तो आठ तीन चौबीस, छः बचेगा, आठ अठाइयाँ चौंसठ, जीरो जीरो, दो से कट जाएगा, क्या आ जाएगा उन्नीस सौ। तो x की वैल्यू क्या आ गई अपने पास, उन्नीस सौ आ गई।
ठीक है, एक्स की वैल्यू उन्नीस सौ नहीं उन्नीस हज़ार आई, यहाँ जीरो बहुत सारी थी अपन भूल गए, उन्नीस हज़ार आई है ना, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर, जिसमें एक्स की वैल्यू उन्नीस हज़ार दी है, बाकी की बत्तीस हज़ार अपने आप आ जाएगी। और जिसको यकीन नहीं हो रहा वो यहाँ से निकाल ले कि क्या बचा था अपने पास, टू इंटू उन्नीस वाई बराबर one two one six zero zero zero, दो से काट लो, दो छः बारह, एक बचा नहीं जाएगा, दो अट्ठे सोलह, जीरो जीरो जीरो, उन्नीस से कट जाएगा, उन्नीस तीन सत्तावन, ठीक है, बचेगा तीन, उन्नीस दूनी अड़तीस, आ गया बत्तीस हज़ार। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखो question number three, a person sell an article for a loss of eighteen percent if he increases the selling price by one forty four and decrease the cost price by thirty percent, then there is a profit of twenty percent. What is the original selling price? देखो एक person article loss cost price अठारह परसेंट लॉस पे बेचता है, मतलब सौ रुपये की चीज़ अठारह परसेंट अगर लॉस पे बेच रहा है तो कितने में बेच रहा होगा, आप बोलो सर एट्टी टू रुपीज़ में बेच रहा होगा। ठीक है, he increase the selling price by एक सौ चवालीस रुपये and decreases the cost price by thirty percent. Cost price को तीस परसेंट कम कर देता है, मतलब सत्तर में कर दिया, और प्रॉफिट कमाता है वो कितने का, बीस परसेंट का। सत्तर पे का बीस परसेंट कितना हो जाएगा, तो आप बोलो सर चौदह रुपये, मतलब एट्टी फोर में बेच रहा है। तो यहाँ से कितनी बढ़ रही सेलिंग प्राइस, आप बोलो सर दो रुपये बढ़ रही है, और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितनी बढ़ रही है, एक सौ चवालीस रुपये। तो दो यूनिट का मतलब एक सौ चवालीस रुपये, एक यूनिट का मतलब कितना हो जाएगा सेवेंटी टू रुपये। तो अपन से क्या पूछा, what is the original selling price, मतलब एट्टी टू यूनिट, इसकी वैल्यू पूछिए तो seventy two multiply by eighty two कर निकालना है अपन को। दो दूनी चार, दो ऑप्शन में दिया है। ठीक है, आठ सात छप्पन, आठ दूनी सोलह, सात दूनी चौदह, जोड़ो चार छः चार दस की जीरो, छः दो आठ और एक नौ, फाइव नाइन जीरो फोर कौन से ऑप्शन में दिया, बी ऑप्शन में करेक्ट आंसर हो गया। ठीक है, आगे देखो question number four, the cost price of an article is अट्ठाईस सौ रुपये, profit as percentage of the selling price is twenty percent, what is the actual profit. The cost price of article कितनी, अट्ठाईस सौ रुपये, और सेलिंग प्राइस पे ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट हुआ। ट्वेंटी परसेंट का मतलब क्या होता है, एक बटे पाँच, सबको पता है, मतलब पाँच रुपये पे एक, एक रुपये का फ़ायदा हो रहा है, मतलब कॉस्ट प्राइस है चार रुपये। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो चार का मतलब अट्ठाईस सौ रुपये, चार सत्ते अट्ठाईस, पाँच सत्ते अपन से प्रॉफिट पूछा है चार सत्ते अट्ठाईस, एक का मतलब सात सौ एक का ही प्रॉफिट हो रहा है, एक्चुअल प्रॉफिट पूछा है। सात सौ रुपये का प्रॉफिट हो रहा है कितने पे, अट्ठाईस सौ रुपये पे, zero zero one by four. Percentage में थोड़ी पूछा, कीमत ही पूछी, सात सौ रुपये का प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। एक यूनिट का ही प्रॉफिट हो रहा है ना, यहाँ से यहाँ, यहाँ, यहाँ से यहाँ देखें, एक यूनिट का ही प्रॉफिट हो रहा है, एक यूनिट का मतलब कितना आ जाएगा, सात सौ रुपये, ठीक है। आगे देखो question number one, Ritu sold two TV set for this price, each gaining बीस percent on one and losing twenty percent on other, find the total percentage gain और लॉस। उसने दो सेट सेल कर दिए इतने पे, मतलब अड़तालीस सौ रुपये की एक बेची और दूसरी भी अड़तालीस सौ रुपये की, एक पे बीस परसेंट का उसको फ़ायदा हुआ, मतलब एक सौ बीस परसेंट कॉस्ट प्राइस में बेची होगी, एक सौ बीस परसेंट का मतलब अड़तालीस सौ, ठीक है। तो यहाँ से कॉस्ट प्राइस निकल आएगी, अब बोलो सर बिल्कुल निकल आएगी, बारह चौको अड़तालीस, चार सौ, कॉस्ट प्राइस हो जाएगी चार हज़ार। चार हज़ार की कितने में बेची उसने, अड़तालीस सौ रुपये में बेची है, ठीक है। दूसरी क्या है, दूसरी अस्सी परसेंट में बेची होगी, अड़तालीस सौ अस्सी परसेंट, तो इसको काट लो तो आठ छः अड़तालीस छः सौ, तो हंड्रेड परसेंट कितना हो जाएगा, छः हज़ार। छः हज़ार की चीज़ अड़तालीस सौ में बेची होगी, तो यहाँ से देखो दस हज़ार रुपये की चीज़ उसने कितने में बेची है, नाइन्टी सिक्स हंड्रेड में, ठीक है। तो उसको लॉस हो रहा है, कितने रुपए का लॉस हो रहा है आप बोलो सर, चार सौ रुपये का लॉस हो रहा है एक हज़ार रुपये पे। चार सौ रुपये का लॉस एक हज़ार रुपये पे मतलब कितने का घाटा हो रहा है, घाटा हो रहा है ना, चार परसेंट का लॉस, ठीक है। आगे देखो question number two, Dinesh purchase a book set of rupees बारह सौ and sold it for nine hundred, find out the percentage loss incurred by him. बारह सौ का खरीदता है और नौ सौ रुपये में बेच देता है, ठीक है। कितने का फ़ायदा हो रहा है, ये दो जीरो हटा दिए अपन, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। कितने का घाटा हो रहा है, तीन रुपये का घाटा हो रहा है, कितने रुपये पे, बारह रुपये पे, तीन चौको बारह, one by four, one by four का मतलब क्या हो जाता है, ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। आगे देखो question number three, Mohan got twenty percent discount on marked price when he bought a bag, he sold it for forty percent more, what he paid for it, profit percentage on the marked price.
देखो उसको है ना बीस परसेंट discount में मिल जाती है, तो अपन मान लेते हैं सौ रुपये की मार्क प्राइस है, उसको बीस परसेंट discount में मिल जाती है, और जो उसने पे किया उससे चालीस परसेंट, यहाँ से बीस परसेंट कम, और जो उसने पे किया उससे चालीस परसेंट ज़्यादा में वो बेच देता है। तो इसका चालीस परसेंट कितना हो जाएगा आप बोलो सर, इसका चालीस परसेंट हो जाएगा बत्तीस रुपये, तो अस्सी बीस एक सौ बारह रुपये में बेच देता है। अपन से क्या पूछा है, percentage मार्क्ड प्राइस पे। मार्क्ड प्राइस से अगर देखा जाए तो कितने परसेंट का फ़ायदा हो रहा है, बारह रुपये का, मतलब बारह परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। ठीक है, आगे देखो question number three four, a dishonest shopkeeper claim to sell article at cost price but uses 950 gram weight instead of 1 kilogram, what is his profit. 950 gram बोल के 1000 ग्राम टिका रहा है वो, तो कितने का फ़ायदा हो रहा है, 50 ग्राम का फ़ायदा हो रहा है कितने पे, 950 ग्राम पे। ये जीरो से ये जीरो, 950 ग्राम पे, पाँच उन्नीस चार, एक बटे उन्नीस, एक बटे उन्नीस या बोल सकते हैं अपन हंड्रेड बाय उन्नीस। ठीक है, इसकी percentage वैल्यू निकालो क्या आएगी, तो आप बोलो सर उन्नीस से इसको काटना है, उन्नीस पंजे पंचानवे, फाइव पॉइंट थ्री परसेंट आ जाएगा, क्योंकि इधर फिर पाँच बचेगा, पॉइंट लगाया इधर जीरो लगाई पचास, तीन बार में जाएगा नहीं, उन्नीस दूनी अड़तीस में ही जाएगा। हाँ five point two five point three के समथिंग आएगा लगभग लगभग उन्नीस है। ठीक है, आगे देखते हैं question number five. A sold an article to B at पच्चीस percent profit, B sold to C at a loss of twelve percent, C paid this amount. देखो ये सौ रुपये की चीज़ पच्चीस परसेंट प्रॉफिट मतलब एक सौ पच्चीस में बेची गई, और इस पर बारह परसेंट का लॉस, यहाँ प्रॉफिट कितने का, पच्चीस परसेंट का, बारह परसेंट का लॉस एक सौ पच्चीस पे, एक सौ पच्चीस का बारह परसेंट अगर अपन निकालें तो कितना आएगा, तो आप बोलो सब बारह पंजे साठ की जीरो हासिल की आएगी छः। ठीक है, बारह दूनी चौबीस और छः तीस की जीरो हासिल की आएगी तीन, बारह एकम बारह और तीन पंद्रह, percentage के बाद दो जीरो, मतलब पंद्रह रुपये का लॉस हो रहा है। कितने में बेचेगा वो, एक सौ दस रुपये में बेचेगा। ठीक है, और एक सौ दस की वैल्यू दी है अपन को सोलह सौ पचास, ग्यारह से काट लो, ग्यारह धाम के एक सौ दस, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह पंजे पचपन, जीरो, एक का मतलब क्या आ गया पंद्रह, तो सौ का मतलब क्या हो जाएगा, how much did A pay, A pay की पूछा है तो ए कितना, सौ का मतलब पंद्रह सौ, ठीक है। और बी का निकालना होता है तो बी का भी निकाल लेते हैं यहाँ से एक सौ पच्चीस यूनिट की वैल्यू। आगे देखो question number six, Rahim sold a crockery set for this amount at a profit of twenty percent. What would have been the actual percentage profit or loss on it if he sold this नौ सौ पचास रुपये। देखो एक सौ बीस परसेंट की वैल्यू दी अपन को वन ज़ीरो नाइन टू, बारह नंबर एक सौ आठ और बारह एकम बारह, दस परसेंट की वैल्यू ये आ गई, सौ परसेंट की वैल्यू क्या हो जाएगी नौ सौ दस रुपये। ये कॉस्ट प्राइस आ गया। अब कितने में बेच रहा है वो नौ सौ पचास रुपये में, मतलब चालीस रुपये का फ़ायदा हो रहा है कितने रुपये पे, नौ सौ दस रुपये पे, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। ये जीरो से ये जीरो कट गई, percentage निकालना है चार सौ अपॉन नाइन्टी वन, तो इसको सॉल्व करना है, नौ चौक को छत्तीस, चार बार में चला जाएगा। देखो भैया क्या हो रहा है, उसको प्रॉफिट हो रहा है, लॉस वाला ऑप्शन आएगा नहीं, लॉस वाला ऑप्शन आएगा नहीं। नौ पंजे पैंतालीस, पाँच बार में कटेगा नहीं, चार बार में ही कटेगा, यही अपना आंसर हो जाएगा। नौ चौको छत्तीस सीधा सीधा दिख रहा है। अरे इसमें चार से मल्टीप्लाई करके देख लो यार, चार एकम चार, नौ चौको छत्तीस, तीन सौ चौंसठ, पाँच से मल्टीप्लाई करके देख लो कितना आ रहा, पाँच कम पाँच, पाँच नाम पैंतालीस, चार सौ पचपन, चार सौ को डिवाइड करना है, चार बार में ही जाएगा, ठीक है। आगे देखो question number seven, what is the percentage profit on a selling car this whose cost price was this. तो इतनी जीरो का कोई मतलब नहीं है, हटा दो, है ना। पाँच रुपए की चीज़ छः रुपये में बेची जा रही, एक रुपये का फ़ायदा हो रहा है कितने पे, पाँच रुपये पे, और वन बाय फाइव का मतलब सबको पता है ट्वेंटी परसेंट होता है, ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखो question number eight, Mohan sell fruit at their cost price but uses false weight, his profit percentage. तो 850 ग्राम बोल के वो एक के जी टिका रहा है, मतलब एक के जी बोल के 850 ग्राम टिका रहा है, तो कितने का फ़ायदा हो रहा है, डेढ़ सौ ग्राम का फ़ायदा हो रहा है उसको 800 ग्राम 50 ग्राम पे, जीरो से जीरो, पाँच तिया पंद्रह और सत्रह पंजे पचासी, तीन बटे सत्रह, या फिर बोल सकते हैं अपन तीन सौ बटे सत्रह परसेंट। तो देखो सत्रह एकम सत्रह, इधर से बचेगा तीन एक तेरह, एक सौ तीस, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस, बचेगा ग्यारह बटे सत्रह। ठीक है, ये ऑप्शन करेक्ट आंसर। आगे देखो question number nine, P sell a mobile, इसमें कुछ मिस्टेक तो नहीं कर दी है ना, ठीक है। P sell a mobile phone to Q at a loss of ten percent, Q sell it R to at a profit of पच्चीस percent, R bought the mobile for पैंतालीस हज़ार then the cost price. देखो दस परसेंट का लॉस हो रहा है और पच्चीस परसेंट मतलब एक बटे चार का फ़ायदा हो रहा है। तो दस की चीज़ कितने में बिकी होगी, आप बोलो सर नौ में, और चार की चीज़ पाँच में। तो ओवरऑल देखा जाए चालीस की चीज़ नौ नौ पैंतालीस में बिकी होगी, और पैंतालीस का मतलब पैंतालीस हज़ार दिया, तो एक का मतलब एक हज़ार आ गया, तो चालीस का मतलब चालीस हज़ार आ गया। ठीक है, कोई दिक्कत, ये तरीका भी ठीक है, वैसे करना हो वैसे कर सकते हैं जैसे अपन पहले कर रहे थे, ऐसे भी कर सकते हैं, डाटा आसान दिखाता इसलिए ऐसे कर लिया मैंने। आगे देखते हैं question number ten, a dishonest dealer decide to sell his good at cost price but uses a weight of 960 gram for a kilogram weight his percentage profit. 960 ग्राम एक किलोग्राम की जगह दे रहा है, कितने का फ़ायदा होगा? तो आप बोलो सर इसमें 40 ग्राम का फ़ायदा होगा, 96 ग्राम 960 पे। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। जीरो से जीरो काटो, चार से एक कट जाएगा, चार दूनी आठ, चार चौको सोलह, एक बटा चौबीस मतलब चार से इसको काटो, चार सिंह चौबीस, पच्चीस चौको सौ, छः से काट लो, छः चौको चौबीस, सही, एक बटा छः, चार four is to one by six percent. ठीक है, क्वेश्चन नंबर इलेवन है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, P buy an article for rupees two eighty and sell to Q at a profit of twenty five percent, Q sell to R at some profit, R sell to S for rupees five sixty and making a profit of चालीस परसेंट। देखो वो क्या आ रहा है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में ये हो रहा है कि पी ने कोई खरीदा, उसने क्यू को बेच दिया, क्यू ने आर को बेच दिया, आर ने एस को बेच दिया। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। पी ने कितने में खरीदा तो आप बोलो सर दो सौ अस्सी रुपये में। कितने का फ़ायदा कमा रहा है, पच्चीस परसेंट का फ़ायदा कमा रहा है। पच्चीस परसेंट का मतलब एक बटे चार, तो इस इधर कमा रहा है वो सत्तर रुपये का फ़ायदा। तो कितने में बेच रहा होगा, साढ़े तीन सौ रुपये में। ठीक है, फिर कुछ नहीं बोल रखा अपन से, क्यू के प्रॉफिट के बारे में कुछ नहीं बोल रहा। आर का प्रॉफिट दिया है अपन को चालीस परसेंट और बेच कितने में रहा है, पाँच सौ साठ रुपये में। ठीक है, तो ये एक सौ चालीस परसेंट की वैल्यू हो जाएगी। आप बोलो हाँ सर एक सौ चालीस परसेंट की वैल्यू पाँच सौ साठ रुपये है।
चौदह चौको छप्पन, ठीक है, सौ परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, चार सौ रुपये, मतलब यहाँ उसको चार सौ रुपये में ख़रीदा होगा। तो अपन से पूछा क्यू का प्रॉफिट बताओ, क्यू का प्रॉफिट कितना हो गया, पचास रुपये, साढ़े तीन सौ रुपये पे, zero zero one by seven, one by seven का मतलब क्या होता है, वन बाय सेवन मतलब हंड्रेड बाय सेवन, तो सात एकम सात बचेगा तीन, सात चौको अट्ठाईस, इंटीजर ही पूछा, चौदह परसेंट अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। वैसे वन बाय सेवन का एग्जैक्ट मतलब क्या होता है, फोर्टीन पॉइंट टू एट परसेंट, ठीक है। आगे देखो question number twelve, Mukesh sell eighty percent part of a commodity at profit of twenty percent and rest are the part at a loss of five percent. In this way earn profit of this. What was the cost price of the commodity. देखो मान लेते हैं अपन ने उसने सौ चीज़ें खरीदी, सौ रुपये की खरीदी, मतलब एक चीज़ एक रुपये की, ठीक है। आप बोलो सर ठीक है कोई दिक्कत नहीं है, या फिर बोल देते कि एक चीज़ सौ रुपये की खरीदी, मतलब टोटल उसने सौ चीज़ें इतने पैसे की खरीदी, ठीक है। तो अस्सी परसेंट ऑफ द पार्ट मतलब अस्सी चीज़ें उसने बीस परसेंट प्रॉफिट के साथ मतलब एक सौ बीस रुपये में बेच दी, ठीक है। एंड रेस्ट बची कितनी, बीस चीज़ें। ये बीस चीज़ें उसने पाँच परसेंट लॉस मतलब पंचानवे रुपये में बेची, ठीक है। बोलो सर ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से टोटल देखो कितना आ रहा, बारह अट्ठे छियानवे मतलब नौ सौ साठ, नौ हज़ार छः सौ प्लस जीरो की जीरो, पाँच दूनी दस की जीरो, नौ दूनी अठारह और एक उन्नीस, टोटल जोड़ो इसको कितना आ रहा है, तो जीरो जीरो नौ छः पंद्रह की पाँच, नौ और एक दस और एक ग्यारह, इधर से टोटल कितना आ रहा है, वन जीरो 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 चार जीरो। तो कितने रुपए का फ़ायदा हो रहा है उसको, पंद्रह सौ रुपये का फ़ायदा हो रहा है, ठीक है। यहाँ अपन को प्रॉफिट दिया है ये, तो पंद्रह सौ रुपये की वैल्यू कितनी है, नौ हज़ार तीन सौ, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। ये दो जीरो से दो जीरो कट गई, कुल क्रय मूल्य पूछा है मतलब अपन को इसकी वैल्यू निकालनी है, ठीक है।
तो पंद्रह को सौ बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा? कुछ नहीं करना पड़ेगा, पहले तीन हटाओ इसमें से, तीन पाँच है पंद्रह, तीन तिरका नौ, तीन एकम तीन। अब इसको सौ आराम से बना सकते हैं, दो का मल्टीप्लाई कर दो दस हो जाएगा, इसमें मल्टीप्लाई कर दो सिक्सटी टू, ठीक है। अब बोलो उसे ठीक है, उसके बाद तीन जीरो और लगानी है, इधर तीन जीरो लगानी है, कौन से ऑप्शन में दिख रहा है? सी ऑप्शन में, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखो question number one, a person sold an article at a loss of sixteen percent, had he sold it for छः सौ साठ more he would have a gain eight percent. What is the बारह परसेंट प्रॉफिट पे बताना। देखो उसने बेचा सोलह परसेंट लॉस पे, ठीक है, ये कॉस्ट प्राइस है, और बेचना चाहिए तो उसको आठ परसेंट फ़ायदे पे, सोलह परसेंट लॉस आठ परसेंट फ़ायदा, तो उसको कितने का फ़ायदा हो जाता, मतलब कितने रुपए ज़्यादा में बेचने पर आ जाता। तो क्वेश्चन की ये बोल रहा है कि ये कॉस्ट प्राइस है उसकी, उसने पहले बेचा सोलह परसेंट कम पे, और अगर वो छः सौ साठ रुपये ज़्यादा में बेचता तो उसको आठ परसेंट का फ़ायदा हो जाता। तो इनके बीच में डिफरेंस कितना है, तो आप बोलो उसे चौबीस परसेंट का। चौबीस परसेंट की वैल्यू छः सौ साठ गिवन है, अपन से पूछा बारह परसेंट प्रॉफिट पे कितने में बेचता, ठीक है, तो इसको काट लो, दो सौ बारह परसेंट की वैल्यू हो जाएगी, दो से काटेंगे तीन सौ तीस रुपये का प्रॉफिट होता उसको। लेकिन कॉस्ट प्राइस क्या है, कॉस्ट प्राइस कैसे निकालेंगे, कॉस्ट प्राइस और निकाल लेते हैं हंड्रेड परसेंट, तो उसके लिए अपन को इसको काटना पड़ेगा छः से, छः चौको चौबीस, एक सौ दस, ये आ गया चार परसेंट। इसमें कर लो पच्चीस से मल्टीप्लाई, पच्चीस चौको सौ, इसमें करेंगे पच्चीस से मल्टीप्लाई, पच्चीस जीरो जीरो, पच्चीस से कम पच्चीस की पाँच हासिल किया तो पच्चीस से कम पच्चीस और दो सत्ताईस, इसमें तीन सौ तीस और जोड़ लो तो बारह परसेंट प्रॉफिट आ जाएगा, पाँच तीन आठ, सात तीन दस की जीरो, दो और एक तीन, थ्री जीरो एट जीरो यहीं दिया ये बगल में, ठीक है। आगे देखो question number two, a man bought an article and sold it at gain of ten percent. If he had bought the article at twenty percent less and sold it for one thousand more, he would have made a profit of forty percent. The cost price of the article is. देखो एक आदमी ने एक आर्टिकल खरीदा और उसको सोल्ड कर दिया दस परसेंट गेन पे, मान लेते हैं अपन उसने सौ रुपये पे खरीदा और दस परसेंट गेन मतलब एक सौ दस में बेच दिया। If he had bought article twenty percent less मतलब कि अस्सी रुपये कम में ख़रीदा होता, अस्सी रुपये में ख़रीदा होता, एंड सोल्ड इट फॉर एक हज़ार more, he would have a profit of चालीस परसेंट। तो अस्सी का चालीस परसेंट कितना हो जाएगा, बत्तीस रुपये। यहाँ से बत्तीस रुपये की वैल्यू कितनी है, बत्तीस रुपये इसमें जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ बारह।
तो इसके बीच का जो डिफरेंस आ रहा है वो कितने का आ रहा है, दो रुपये का। और दो रुपये का मतलब दिया है अपन को एक हज़ार रुपये, तो एक का मतलब पाँच सौ रुपये, तो सौ का मतलब पाँच सौ और दो जीरो पचास हज़ार रुपये, ठीक है। आगे देखो question number three, Aman bought an article and sold it at a gain of ten percent. If he had bought the article at twenty percent less and sold it for one thousand rupees more, he would have made a profit of forty percent. The earlier selling price was. Same उसी टाइप का क्वेश्चन है। अमन बॉट, देखो आर्टिकल सौ रुपये में ख़रीदा, दस परसेंट का फ़ायदा, सेम यही तो क्वेश्चन है कि वही कर रहे हैं अपन, वही क्वेश्चन है। एक हज़ार चालीस परसेंट बीस दस, एक हज़ार चालीस परसेंट बीस, इसमें नाम चेंज कर दिया गया, क्वेश्चन भी वही है, सेम क्वेश्चन है, पचास हज़ार आंसर आएगा इसका ना, रिपीट हो गया क्वेश्चन, कोई दिक्कत नहीं। आगे देखो question number four, if he selling price पचास पर of article is equal to the cost price of forty two article, what is the approximate loss percentage. देखो सेलिंग प्राइस ऑफ पचास article is equal to the cost price of forty two article, ठीक है। अब बोलो सर ठीक है, तो यहाँ से सीपी और एसपी का ratio हो जाएगा, कैसे आ जाएगा, SP upon CP equals to क्या आ रहा है, फोर्टी टू अपॉन फिफ्टी, ठीक है। पचास रुपये की चीज़ कितने में बेची जा रही है, बयालीस रुपये में। कितने रुपए का लॉस हो रहा है, आप बोलो सर आठ रुपये का लॉस हो रहा है पचास रुपये पे। आठ रुपये का लॉस अगर पचास रुपये पे हो रहा है तो कितना परसेंट हो गया, जिसको यहाँ से नहीं दिख रहा वो यहाँ से देख लो, दो से मल्टीप्लाई करने के बाद सोलह रुपये का लॉस हो रहा है, मतलब सोलह परसेंट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, a person sold an article at a loss of sixteen percent, had he sold for six sixty rupees more he would gain eight percent. देखो कॉस्ट प्राइस आर्टिकल की कुछ हो, उसको है ना अगर सोलह परसेंट लॉस पे बेचा जा रहा है, ठीक है। सेम उसी टाइप का क्वेश्चन है जो अभी अपन ने किया था थोड़ी देर पहले, वही डाटा आएगा, थोड़ा सा चेंज है। अगर उसको छः सौ साठ रुपये ज़्यादा में बेचा जाए तो आठ परसेंट का फ़ायदा होगा, तो इनके बीच में गैप कितने का है, चौबीस परसेंट का। चौबीस परसेंट का मतलब छः सौ साठ रुपये दिया है, ठीक है। छः से काट लो इसको, तो चार परसेंट का मतलब क्या हो जाएगा, एक सौ दस रुपये। पच्चीस से मल्टीप्लाई कर दो, पच्चीस चौको सौ, पच्चीस जीरो जीरो, पच्चीस से कम पच्चीस के पाँच, पच्चीस से कम पच्चीस और दो सत्ताईस, सत्ताईस सौ पचास क्या आ गई उसकी कॉस्ट प्राइस। ठीक है, कॉस्ट प्राइस आ गई सत्ताईस सौ पचास। अब बोल रहा है कि इतने में बेचा जाए तो कितने का फ़ायदा होगा, तो थ्री जीरो एट जीरो में से सत्ताईस सौ पचास पहले तो माइनस करो तो प्रॉफिट आ जाएगा अपने पास कितने का हो रहा है। ठीक है, जीरो थ्री इधर दस में से सात जाएंगे तीन बचेगा, तीन सौ तीस रुपये का फ़ायदा हुआ कितने पे, सत्ताईस सौ पचास रुपये पे। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, ग्यारह से कट जाएगा ये, ग्यारह तीन तैंतीस और जीरो, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह पंजे पचपन, जीरो, जीरो से जीरो कट गया, थ्री बाई ट्वेंटी फाइव आ गया। थ्री बाई ट्वेंटी फाइव का मतलब क्या हुआ, आप बोलोगे सर चार परसेंट का मतलब होता है एक बटे पच्चीस, तो तीन बटे पच्चीस का मतलब क्या हो जाएगा बारह परसेंट। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, an article was sold at a loss of thirteen point five percent, if it was sold for this rupees more then it would have been nine point five percent profit, cost price of the article. तो कॉस्ट प्राइस से अगर तेरह पॉइंट पाँच परसेंट कम में बेचा जा रहा है मतलब लॉस में बेचा जा रहा है, और इधर नाइन पॉइंट फाइव परसेंट प्रॉफिट में बेचा जा रहा है, दोनों के बीच में डिफरेंस कितने का है, दोनों के बीच में डिफरेंस आ रहा है तेईस परसेंट का। इस तेईस परसेंट की वैल्यू दी है एक सौ चार, ग्यारह जीरो चार। ठीक है, तेईस से कट जाएगा, तेईस चौका बानवे, बचेगा कितना आठ और दस अठारह, तेईस अट्ठे एक सौ चौरासी, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू क्या आ जाएगी अड़तालीस सौ रुपये। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर। ठीक है, थैंक यू सो मच।